फ्रेंड्स, अब आप मुझे फॉलो कर सकते हैं अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर। प्लेलिस्ट में जाकर अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड कीजिए और वहाँ सर्च कीजिए Pratiksha Acharya. वहाँ आप देख सकते हैं सभी कोर्सेज और अपडेट पा सकते हैं मेरे न्यू कोर्सेज के बारे में, सभी लेसन्स देख सकते हैं और डाउनलोड स्लाइड्स करके उनको कभी भी ऑफलाइन देखा जा सकता है। तो अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर सर्च करना मत भूलिए, Pratiksha Acharya.
Hello friends, welcome to online study bites. This is Pratiksha Acharya. TGT का एग्ज़ाम देने जा रहे अभ्यर्थियों को मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट. मेरी शुभकामनाएँ आप लोगों के साथ हैं। आप लोगों का जो एग्ज़ाम है बहुत अच्छा ही जाएगा। आपको सिर्फ अपने सब्जेक्ट की ही तैयारी करनी है, इसके अलावा आपको ना करंट अफेयर पढ़ना है, ना जीएस पढ़ना है या कोई और सब्जेक्ट की प्रिपरेशन नहीं करनी है। सिर्फ आपके ही सब्जेक्ट के 120 क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। परीक्षा जो है 8 और 9 मार्च को है, तो आपने अब तक वेबसाइट से अपना जो प्रवेश पत्र है वो डाउनलोड कर लिया होगा और अगर अभी नहीं किया है डाउनलोड तो आप देख सकते हैं ऐसे डाउनलोड कर सकते हैं प्रवेश पत्र। अभ्यर्थी अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट www.upscssb.org पर जाकर देखें। यहाँ मुख्य पेज पर प्रवेश पत्र के लिए लिंक जारी किया गया है। परीक्षार्थी उस पर क्लिक करके प्रवेश पत्र के पेज पर अपना registration number, date of birth, gender और वेरिफिकेशन कोड डालकर डाउनलोड एडमिट कार्ड पर क्लिक करें। अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो भी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पर एक और ऑप्शन दिया गया है फॉरगेट रजिस्ट्रेशन या नो योर रजिस्ट्रेशन, तो वहाँ पर जाकर भी आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर चेक कर सकते हैं, जान सकते हैं क्या है। इसके बाद प्रवेश पत्र जो है वह डाउनलोड हो जाएगा। साथ ही कुछ इन्फॉर्मेशन है, इसको भी पढ़ लेते हैं। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की ओर से प्रदेश के सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों के लिए प्रशिक्षित स्नातक अध्यापक टीजीटी के लिए 7,950 पदों पर भर्ती के लिए लिखित परीक्षा 8 और 9 मार्च को होगी। परीक्षार्थी आयोग की वेबसाइट www.upscssb.org अथवा एनआईसी की वेबसाइट यूपी परीक्षा dot U P dot nic dot in से प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। 2016 में घोषित टीजीटी के 7,950 पदों पर भर्ती के लिए परीक्षा का आयोजन तीन वर्ष बाद हो रहा है। 2016 से फॉर्म सबमिट किए गए थे 2016 में और 2019 में जाकर ये परीक्षा हो रही है। इससे पहले चयन बोर्ड की ओर से टीजीटी पीजीटी परीक्षा 27, 28 और 29 सितंबर को होनी थी, लेकिन चयन बोर्ड की ओर से पूर्व में घोषित कुछ विषयों के पद का विज्ञापन निरस्त कर देने से परीक्षा तिथि आगे बढ़ानी पड़ी थी।
चयन बोर्ड की ओर से 6 जून 2016 को टीजीटी के 7,950 पदों का विज्ञापन जारी किया गया था। टीजीटी के 7,950 पदों के लिए कुल छह लाख पचपन हजार तीन सौ चार अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। उप सचिव एवं परीक्षा नियंत्रक नवल किशोर ने बताया कि वेबसाइट पर प्रवेश पत्र ऑनलाइन कर दिया गया है। परीक्षार्थी 9 मार्च तक प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। प्रवेश पत्र डाउनलोड करने में किसी प्रकार की असुविधा की स्थिति में अभ्यर्थी phone number zero five three two two four six seven seven four three अथवा mobile number nine one six one five two nine eight four three पर संपर्क कर सकते हैं। इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है आप लोगों के लिए कि ज्वेलरी पहनकर गए तो विशेष तलाशी होगी। 8 और 9 मार्च को होने वाली टीजीटी परीक्षा की तैयारी को लेकर चयन बोर्ड के अध्यक्ष वीरेश सिंह ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए तैयारियों का जायजा लिया, साथ ही जरूरी निर्देश भी दिए। हाथ, गले, नाक, कान में आभूषण पहनकर आने वाले अभ्यर्थियों की खास तलाशी ली जाएगी। उन्होंने आशंका जताई कि अभ्यर्थी सेंधमारी के लिए इलेक्ट्रॉनिक उपकरण लगाकर आ सकते हैं। तो आप इन चीज़ों का विशेष ध्यान रहें, विशेष ध्यान रखें। जो भी निर्देश आपको आपके एडमिट कार्ड में दिए गए हैं उनको भी फॉलो करें और बाकी के भी जो निर्देश हैं उनको भी फॉलो करें। आपका एग्ज़ाम अच्छा जाएगा, बेफिक्र होकर टेंशन ना लें, ज़्यादा टेंशन ना लें और अपना जो रिवीजन है, अपनी जो तैयारी है वो उसे बनाए रखें। कोई और मदद है आप कमेंट में लिखिए, क्वेरी है कोई कमेंट में लिखिए, उसका आंसर अगर दिया जाएगा। और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। अभी के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर प्रेस करना मत भूलिए। Bye bye, take care, thanks for watching.